हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो आज लेकर आए हैं प्लास्टिक से जुड़ी बहुत सारे ऐसे tips and hacks बताने वाले हैं दोस्तों, जो आपके डेली लाइफ में काफ़ी काम आसान कर देगा, साथ में समय की बचत होगी। तो चलिए आज का वीडियो ज़रा सा भी यूज़फुल लगे, हेल्पफुल लगे तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और हो सके तो सपोर्ट कीजिएगा और न्यू तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। जो फर्स्ट आइडिया है यहाँ पे ब्रश को लेकर, देखिए जब भी हम लोग कहीं अगर सफ़र में जाते हैं तो ब्रश हमें ले जाना होता है। अगर चार पाँच दिन के लिए जाएंगे तो ब्रश तो ले ही जाएंगे। तो इस तरीके से देखिए ब्रश को कैरी करके ले जाना है, क्योंकि ब्रश में हर एक के मुंह वाला हम साथ में ए, सटा के एक दूसरे में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि देखे होंगे कि बैक्टीरिया वगैरह ये सब होता है, साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। तो इस तरीके से पोलोथीन में कैरी करके ले जाइएगा ब्रश को और देखिए रबड़ बैंड से लगा दीजिए। अगर ग्लाव्स रहता है प्लास्टिक वाला तो उसमें एक ग्लाव एक एक उंगली वाला में ना घुसा के ले जाइए, अगर नहीं है तो प्लास्टिक में इस तरीके से कैरी करके ले जा सकते हैं। आइडिया अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया यहाँ पे बोतल को लेकर, जब भी हम लोग कहीं जाते हैं ट्रैवलिंग में तो क्या होता है कि बोतल में पानी तो ले ही जाते हैं, तो अगर थोड़ा सा बोतल का ढक्कन अगर थोड़ा सा जैसा कि ढीलापन है, थोड़ा सा लूज है हल्का, तो पानी मेरा चूने लगता है। अगर बैग में हम रखे हैं या झोला में रखे हैं तो मेरा बैग भी भीग जाता है। तो इस तरीके से थोड़ा सा पोलोथीन काट के लगा दीजिए, एकदम से एयर टाइट हो जाएगा, एक बूंद भी पानी नहीं गिरेगा। तो अच्छा लगा हो आइडिया तो लाइक कीजिएगा दोस्तों। नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है यहाँ पे जूते को लेकर, शूज को लेकर। जैसे कि बरसात के टाइम में दोस्तों हम लोग जूते को धोते हैं, शूज को, तो क्या होता है ना कि सूखने में बहुत ही दिक्कत होता है, कि लगता है कि कहाँ किस तरीके से सुखाएं। तो यहाँ पे देखिए पोलोथीन से हम इसे हैंग करके और अपने पंखे के नीचे ही इसे टांग के और सुखाइए। बहुत ही अच्छा ये आइडिया है दोस्तों और एकदम बहुत ही अच्छा सूख जाता है। जो शूज है ना बहुत ही अच्छा सूख जाएगा। तो इस तरीके से देखिए दो प्लास्टिक हमें ले लेना है और देखिए इस तरीके से कितना अच्छा से टंग गया है और इसे चूटा लगा के और इस तरीके से पंखे के नीचे टांग दीजिए, आराम से एकदम सूख जाएगा, कोई भी धूप में ले जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है गैस स्टोव को लेकर। देखिए जब भी गैस स्टोव को हमें क्लीन करना होता है, धोना होता है, ज़्यादा अगर गिरा रहता है, खाने पीने का सामान बनाते हैं तो, तो यहाँ पे ले लीजिए दो पोलोथीन और गैस बर्नर को ना इस तरीके से ढक दीजिए, क्योंकि गैस बर्नर हमें भींगना नहीं चाहिए, नहीं तो भींग जाता है तो उसे अच्छे से फिर पोंछना पड़ता है, सुखाना पड़ता है। और उसके बाद इस तरीके से देखिए गैस स्टोव को साफ़ कर लीजिए और साफ़ करने के बाद बढ़िया से धुल लीजिए। तो ये बहुत ही अच्छा आइडिया है दोस्तों, हमें तो बहुत ही अच्छा लगता है। नहीं तो दोस्तों एक छोटी छोटी अगर कटोरी है तो कटोरी से भी गैस बर्नर को ढक सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे हम टिप्स बना चुके हैं। तो ये देखिए इस तरीके से पानी भी नहीं जाएगा, गैस बर्नर हमारा सूखा का सूखा रहेगा। ये देखिए गैस स्टोव को हम धो लिए, सूखा का सूखा गैस बर्नर है। तो चलिए देख लेते हैं फिर फटाफट से नेक्स्ट टिप्स।
नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों हरी मिर्च को लेकर। जब भी हम लोग हरी मिर्च काटते हैं तो देखे होंगे ना कि हाथ में ना काफ़ी जलन देने लगता है। कोई कोई का हाथ एकदम सेंसिटिव होता है, जो हाथ एकदम जलन देने लगता है हरी मिर्च के तीखा के कारण। तो एक हाथ में देखिए हरी मिर्च जिस हाथ में पकड़ना हो उस हाथ में पहन लीजिए प्लास्टिक और इस तरीके से चाकू की मदद से हम हरी मिर्च को काट सकते हैं। एकदम से जलन नहीं देगा, ना हाथ में टच होगा हरी मिर्च। तो नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों लहसुन को छीलने को लेकर। लहसुन छीलना हमें बहुत ही मुश्किल का काम लगता है, झंझट वाला काम लगता है, घंटों बैठ के हमें लहसुन एक एक करके छीलना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए लहसुन छीलने का आसान सा तरीका बता रहे हैं। थोड़ा सा लहसुन को हम रोस्ट कर दिए हैं और देखिए यहाँ पे छोटी सी एक कटोरी ले लिए हैं, प्लास्टिक में डाल दिए हैं और इस तरीके से कटोरी से ही हमें हल्के हल्के टैप टैप करना है। तो देखेंगे ना कि रोस्ट कर दिए ना तो इसका छिलका जो एकदम हल्का पड़ जाता है और सारा जो छिलका है ना लहसुन का वो आसानी से निकल जाएगा। यहाँ पे देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाएगा, एकदम घंटों का काम मिनटों में दोस्तों काफ़ी सारे लहसुन छील के एकदम मिनटों में तैयार कर सकते हैं। ताकि लहसुन हमें बैठ के एक एक करके छीलना होता है तो नाखून भी दर्द करने लगता है। देखिए कितना अच्छा सा टिप्स बताए हैं। नेक्स्ट आइडिया है तावे को लेकर। तावा हम लोग क्या करते हैं कि रोटी बनाने के बाद मांज के और इस तरीके से कहीं पर भी खड़ी करके रख देते हैं। तो क्या होता है कि छिपकली कॉकरोच वगैरह मुंह मार के चला जाता है। तो जब भी तावा को ऐसे रखें तो देखिए प्लास्टिक में बांध के रखिएगा तो ना छिपकली मुंह मारेगा और ना हमें बार बार धुलना पड़ेगा। नेक्स्ट आइडिया है यहाँ पे मोबाइल चार्ज करने को लेकर। देखिए मोबाइल चार्ज में हम लोग लगाते हैं तो अगर रखने वाला नहीं कुछ होता है व्यवस्था तो इस तरीके से प्लास्टिक लीजिए और प्लास्टिक से हमें इस तरीके से देखिए हैंगर बना देना है, टंगना बना देना है प्लास्टिक में मोबाइल को रख के और बहुत ही अच्छे से चार्ज कर सकते हैं। आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों बरसात के टाइम में दाल को लेकर। देखिए दाल हो या खड़ा चना हो या मूंग हो, क्या होता है कि अगर एयर टाइट कंटेनर में अगर नहीं रखिएगा बरसात के टाइम में ना तो सीलन की, सीढ़न की वजह से दाल मेहरा जाता है और कीड़े लगने का डर होता है। तो यहाँ पे एयर टाइट कंटेनर का ढक्कन नहीं है तो ले लीजिए यहाँ पे प्लास्टिक और प्लास्टिक से एयर टाइट कंटेनर बना लीजिए लगा के प्लास्टिक। देखिए प्लास्टिक लगा के रखिएगा तो दाल में एकदम से कीड़ा नहीं लगेगा। दाल मेरा बहुत ही अच्छा सुरक्षित।
आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो, काम का वीडियो लगा हो तो लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और नहीं हो तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरीके से हम new new video tips and trick वाला लाते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।